आपका हमारे चैनल FITTER FIGHTER में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको एक जानकारी देने वाला हूँ जो फिटर इलेक्ट्रीशियन ट्रेड वाले बच्चों के लिए बहुत ही ज़रूरी है। जो वैकेंसी ओपन हुई है वो है UPMRC। UPMRC का मतलब होता है जो सबसे ऊपर लिखा हुआ है उत्तर प्रदेश मेट्रो रेल कॉरपोरेशन। ये बहुत ही गोल्डन चांस है क्योंकि उत्तर प्रदेश वाले बच्चों के लिए और सारे इंडिया के बच्चों के लिए। तो मैं इसका नियमवार तरीके से लाइन से बताता हूँ कि आपको कैसे अप्लाई करना है, क्या इसकी रिक्वायरमेंट होगी, कैसे क्या होगा, सारा मैं बताता हूँ। सबसे पहले आप देखिए फर्स्ट नंबर पे आप ध्यान दीजिए, डेट ऑफ इशू नोटिफिकेशन जो फर्स्ट नंबर पे लिखा हुआ है, ये हमारी नोटिफिकेशन जो मिला था ये तीन मार्च दो हज़ार इक्कीस को हमारा नोटिफिकेशन आया है। देख लीजिए इसमें ये दिखाया गया है, मैं टिक लगा के आपको बता देता हूँ। तो नोटिफिकेशन आ गया है, उससे हमें ज़्यादा मतलब कुछ नहीं है। हमारा दूसरे नंबर पे आता है ऑनलाइन जो रजिस्ट्रेशन हमें करना है, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। जो दूसरे पॉइंट पे दिया गया है, ये दूसरे पॉइंट पे देखिए, मैं इधर पे बता देता हूँ, ये ग्यारह तीन दस बजे से ऑनलाइन हमारा नोटिफिकेशन होगा, दस बजे से ग्यारह मार्च को। तो ये आप ना भूलें क्योंकि जब साइट बिजी जाने लगती है तो फिर हमें ऑनलाइन नोटिफिकेशन या रजिस्ट्रेशन करने में हमें दिक्कत होगा, इसलिए आप जैसे ही ओपन हो तो आप इसको रजिस्टर्ड कर दें। इसके बाद इसमें दिखा एप्लीकेशन फ़ीस पेड करने का, कब से कब तक हमें एप्लीकेशन फ़ीस पेड करना है, ये हमारा तीसरे नंबर पे दिया गया है, ये तीसरे नंबर पे दिया गया है। देखिए इसमें ग्यारह मार्च से लेकर के हम दो अप्रैल तक एप्लीकेशन जो फीस हमारी लगती है, जो एग्ज़ाम फीस लगती है, मैं आगे बता दूंगा कितनी फीस लगनी है, अभी आप देखिए। तो हमें जैसे ही हमारा रजिस्ट्रेशन हो जाएगा ग्यारह मार्च को, तो ग्यारह मार्च के बाद हम दो अप्रैल तक कभी भी इसकी फ़ीस दे सकते हैं। इसके बाद लास्ट डेट फॉर रजिस्ट्रेशन, यानी कि हमारी कितनी लास्ट डेट है, ये चौथे नंबर पे दिया गया है, हम कब तक इसको रजिस्टर्ड कर सकते हैं इस वैकेंसी के लिए। तो ये हम दो अप्रैल तक हम इसको रजिस्टर्ड कर सकते हैं रात बारह बजे तक। इसमें तेईस बज के उनसठ मिनट लिखा हुआ है, तो हम रात बारह बजे तक इसको रजिस्टर्ड कर सकते हैं। इसके बाद date of downloading admit card, तो admit card हम कब से, date for downloading admit card, admit card हम कब से डाउनलोड कर सकते हैं, तो इसकी डेट दी गई है दस चार दो हज़ार इक्कीस, यानी कि हम दस अप्रैल दो हज़ार इक्कीस से इसके admit card डाउनलोड कर सकते हैं। बहुत ही फास्ट प्रोसेस हो रहा है। इसके बाद रिटन एग्जामिनेशन सीबीटी, जो हमारा कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होता है, जो सबसे लास्ट लाइन पे लिखा हुआ है सीबीटी। सीबीटी का जो फुल फॉर्म होता है होता है कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम। जो ये जो दिया गया है लास्ट वाली लाइन पे आप देख लीजिए, कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा और ये हमारा एग्जाम होगा सत्रह चार दो हज़ार इक्कीस को हमारा एग्जाम होगा। देखिए ये लिखा हुआ है, इतना फास्ट प्रोसेस, तो आप इसका फ़ायदा लीजिए। अब हम आगे आपको बता देते हैं, ये तो हमारा फॉर्म भर गया, ग्यारह मार्च से फॉर्म भरना स्टार्ट होगा और ग्यारह मार्च से दो अप्रैल तक हम फीस दे सकते हैं। लास्ट डेट है दो अप्रैल। इसके बाद हमारा admit card होगा दस अप्रैल से, एग्जाम होगा हमारा 17 अप्रैल को। तो विदिन एक महीने में सारा कुछ हो जाएगा, इसलिए आप तैयार रहिए और फॉर्म भरिए। डेट निकलने के बहुत पहले आप फॉर्म भर दीजिए। अब नेक्स्ट आगे बता देते हैं आप लोगों को। ये देखिए, इसमें जो हमारी एज लिमिट दी गई है, ये हमारे जो दूसरे जो है ए जीरो वन का दिया गया है, तो इसके बारे में हम बात नहीं करेंगे ज़्यादा। ये ए जीरो वन दिया गया है क्योंकि जो है असिस्टेंट मैनेजर के लिए है, तो ये हमारे लिए पोस्ट नहीं है, फिटर इलेक्ट्रीशियन के लिए। चाहें तो आप इसमें देख सकते हैं। इसके बाद आगे हम देख लेते हैं, ये इसमें जो दूसरी पोस्ट दी गई है, ये पोस्ट दी गई है कंट्रोलर कम ट्रेनर ऑपरेटर, तो ये पोस्ट भी हमारे लिए नहीं है। हमारे लिए हम आ जाते हैं आगे। आगे इसमें हमारे लिए तीन पोस्टें हैं, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, ये मैं आगे बता देता हूँ। इसमें इसमें जो हमारी N E zero two, N E zero two A वाली पोस्ट और एन ई जीरो थ्री और एन ई जीरो फोर, इनके बारे में अच्छे से आपको बता देता हूँ। ये जो तीनों पोस्ट हैं, इसमें जो एज लिमिट है वो 21 से 28 साल तक हमें उम्र का एलिजिबल है। 21 साल से हम होने चाहिए और 28 साल से हमारा ऊपर नहीं होने चाहिए। और इसमें जो वेतनमान दिया गया है वो ये दिया गया है उन्नीस हज़ार पाँच सौ, उन्नीस हज़ार पाँच सौ बेसिक से लेकर उनतालीस हज़ार नौ सौ हमारा बेसिक स्केल है, उनतालीस है। इसमें भी सेम ही ग्रेड हैं जो हमारे N E zero two, N E zero three और एन ई जीरो फोर हैं। अब इसमें हमें भी जो वैकेंसी देखना है तो सबसे पहले मैं आपको फर्स्ट नंबर पे जो इलेक्ट्रिकल्स का है इसमें 52 वैकेंसी देखिए ऊपर लिखी गई है। दूसरे नंबर पे फिटर की है, जो फिटर की 24 वैकेंसी है। और इसके बाद है जो मेंटेनर की है, सिविल की है 24 वैकेंसी है। तो इसमें साइड में देखिए, इसमें दिया गया है जो फिटर का दिया गया है, ये हमारा फिटर का दिया गया है, जो हमारा दूसरे नंबर पे दिया गया है एन ई जीरो थ्री। और जो हमारा इलेक्ट्रिकल का दिया गया है वो हमारा first N E zero two दिया गया है। इसमें एक चीज़ और दी गई है कि हम जो I T I करते हैं तो I T I में ओ बी सी के लिए हमें सिक्सटी परसेंट मार्क्स से पास होना चाहिए और जो हमारे एस सी एस टी के कैंडिडेट उनके लिए फिफ्टी परसेंट मार्क होना चाहिए, फिटर वालों के लिए या इलेक्ट्रीशियन वालों के लिए। देखिए इसमें भी सिक्सटी परसेंट दिया गया है। ये तीनों वैकेंसी लगभग सेम ही है। इसमें हमें सिक्सटी परसेंट मार्क होना चाहिए ओबीसी के लिए और फिफ्टी परसेंट मार्क होना चाहिए। तो मैंने इसमें वैकेंसी बता दी, ट्वेंटी फोर फिटर के लिए है और इलेक्ट्रीशियन के लिए फिफ्टी टू है। एज है इक्कीस से अट्ठाईस साल। अब आगे हम बढ़ते हैं और इसकी काफ़ी जानकारी आपको बता देते हैं। इसमें देखिए, इसमें कैंडिडेट के लिए एलिजिबल के लिए देखिए क्या बताया गया है। इसमें कैंडिडेट के लिए हमें एन ई जीरो टू से देखना, देखिए इसमें एन ई जीरो टू और N E zero three, N E zero four के लिए लिखा N C V T and S C V T, यानी कि ये भी बहुत अच्छा गोल्डन चांस है आपके लिए कि इसमें I T I केवल एन सी वी टी नहीं, आप यदि एस सी वी टी हैं तो भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि जो भी हमारा इंडिया लेवल का एग्जाम होता है उसमें एन सी वी टी मांगा जाता है। लेकिन ये बहुत अच्छी बात है कि इसमें आप एस सी वी टी वाले भी भर सकते हैं, क्योंकि यूपी लेवल का एक एग्जाम है जो तीनों पोस्टों के लिए रहता है। इसके बाद क्वालिफिकेशन देखिए, इसमें क्वालिफिकेशन जो मैंने ऊपर बता दिया है कि इसमें हमें फिटर वालों के लिए फिटर ट्रेड से I T I पास होना चाहिए सिक्सटी परसेंट मार्क्स से, और इलेक्ट्रीशियन को इलेक्ट्रीशियन ट्रेड से होना चाहिए सिक्सटी परसेंट, ओ बी सी के लिए, जनरल के लिए, और एस सी एस टी उनके लिए फिफ्टी परसेंट। इसका नेक्स्ट हम आगे बढ़ते हैं, सिलेक्शन प्रोसेस हमारा कैसे रहेगा N E zero two, N E zero three, N E zero four का। ये सिलेक्शन प्रोसेस जो रहेगा इसके लिए हमारा दो स्टेज में हमारा जो होगा, पहला स्टेज जो हमारा होगा जो सीबीटी एग्जाम होता है, इसे सीबीटी होता है, कंप्यूटर बेस बेस्ड टेस्ट होगा। ये देखिए इसमें रिटन टेस्ट एग्जामिनेशन दिया गया है, इसमें हमारा हंड्रेड नंबर का पेपर होगा, अभी मैं आगे आपको बता देता हूँ। और दूसरा हमारा जो होगा, इसमें हमारा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल होगा। हमें मेडिकल अपने शरीर का करवाना पड़ेगा क्योंकि हम पूरी तरह स्वस्थ हैं कि नहीं हैं, और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा कि हमारे जो डॉक्यूमेंट्स हैं सही हैं कि नहीं। तो हमारा पहला जो एग्जाम होगा वो हमारा होगा सीबीटी रिटन टेस्ट एग्जाम, जो कंप्यूटर, ये बहुत ही महत्वपूर्ण एग्जाम होता है। तो आप इसकी तैयारी करने के लिए आप हमारे चैनल FITTER FIGHTER को सब्सक्राइब कर सकते हैं। उस पर मैं सारे वीडियो, सारे जो मोस्ट क्वेश्चन रहते हैं उनके वीडियो में बना के डालता रहता हूँ। अब आगे और मैं बता देता हूँ क्या इसमें कैसे क्या रहेगा। इसका मेडिकल एग्जामिनेशन के बारे में इसमें बताया गया है कि मेडिकल एग्जामिनेशन के लिए क्या, देखिए इसमें लिखा है candidate candidate medically disqualified candidate will be cancelled candidate having, यानी वो ये कहा जा रहा है इसमें कि यदि आप ने एग्ज़ाम पास कर लिया, आपके पेपर भी सही हैं, फिर भी आप यदि मेडिकल में अनफिट पाए जाते हैं तो आपने जो रजिस्ट्रेशन किया था 11 मार्च के बाद में या 2 अप्रैल के पहले जो आपने अप्लाई किया था वो आपको कैंसिल कर दिया जाएगा, आप उसके लायक नहीं माने जाओगे ये। तो इसलिए आपको स्वस्थ होना भी बहुत ज़रूरी है। इसके बाद ये जो सीबीटी एग्जाम होगा हमारा, ऑनलाइन जो एग्जाम होगा वो देखिए इसमें ये जो हमारा सेकंड नंबर वाला पॉइंट है ये हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। मैं सेकंड नंबर पॉइंट पर टिक लगा रहा हूँ। इसमें है there will be a total of hundred question of category N E zero two, N E zero three, N E zero four. देखिए इसमें एन ई जीरो टू से एन ई जीरो फोर तक दिया गया है। तो हमारी जो तीनों कैटेगरी थी, इलेक्ट्रिकल, फिटर और सिविल की जो थी, इसमें सौ नंबर का क्वेश्चन पेपर आएगा हमारा, जिसमें हमारे ट्रेड टेस्ट के सिक्सटी क्वेश्चन रहेंगे। मैं जो पिछले एग्जामों में देखा हूँ ट्रेड टेस्ट के, और चालीस क्वेश्चन जो रहेंगे वो हिंदी के रहेंगे, रीजनिंग के रहेंगे और जीएस भी रहेगी। तो इस तरीके से हम तैयारी करेंगे तो इस टेस्ट को ज़रूर पास कर, कर सकते हैं और हम नौकरी पा सकते हैं। और इसका जो टाइमिंग रहेगा हमारा दो घंटे रहेगा। देखिए इसमें दिखाया गया है दो घंटे। एक बात उसमें और देख लीजिए आप, इसमें जो एक पॉइंट लिखा गया है थर्ड नंबर पे कि there will be negative marking every wrong answer, यानी कि इसमें निगेटिव मार्किंग भी होगी वन थर्ड की। यानी कि आपने मान लीजिए आपने तीन क्वेश्चन किए लगातार और तीनों गलत हो गए तो आपका एक सही वाला नंबर काट लिया जाएगा। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है, आपको ध्यान रखने की बात है कि आप तुक्के में नहीं लगाएंगे या आपने कुछ भी आंसर लगा दिया तो आप निगेटिव मार्किंग में चले जाओगे। इसके लिए इसीलिए हमें बहुत अच्छे से क्वेश्चन को समझना है और करना है। तो ये मैंने आपको क्वेश्चन पेपर का बता दिया है। इसके बाद है आपको आगे बता देता हूँ एग्जामिनेशन जो सेंटर है वो एग्जामिनेशन सेंटर देख लीजिए आप। जो हमारा कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा उसके लिए हमारा सेंटर लखनऊ है, कानपुर है, कानपुर के बाद ये आगरा दिया गया है, इसमें आगरा है, इसमें एक और दिया गया है इधर पे प्रयागराज दिया गया है, प्रयागराज दिया गया है इधर। इसके बाद वाराणसी दिया गया है, गोरखपुर दिया गया है, मेरठ, झांसी में भी सेंटर है। झांसी वाले बच्चों के लिए बहुत अच्छी बात है क्योंकि हम झांसी से बिलोंग करते हैं। इसके बाद गौतम बुद्ध नगर है और इसमें और भी ग्रेटर नोएडा है, गाजियाबाद है। तो यूपी के जितने जितने बड़े शहर हैं उनमें इसके सेंटर दिए गए हैं, तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आप नज़दीक वाले सेंटर को चॉइस करके आप अच्छे से तैयारी करके पूर्णतः तैयार होकर आप एग्जाम सेंटर पे जा सकते हैं। बहुत दूर परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। इसके बाद इसमें दिया है character and incident. The success in the examination does not confer any right of the appointment unless the corporation is certify after such as inquiry. यानी कि ये बोला जा रहा है कि यदि आपके बारे में इंक्वायरी की गई और आपका करेक्टर यदि गलत पाया गया तो भी आपकी जो पात्रता है वो रद्द कर, करी जा सकती है। इसके बाद इसमें जो इसका पेमेंट का दिया गया है, ट्रेनिंग जो होगी इसकी, इसमें ट्रेनिंग के लिए बताया गया है कि जो हमारा ए ई जीरो वन का होगा उसका ट्रेनिंग में उन्नीस हज़ार चार सौ रहेगा, एन ई जीरो वन का इसका इकतालीस हज़ार तीन सौ रहेगा। खैर ये अपने लिए फिटर इलेक्ट्रीशियन के लिए नहीं है। N E zero two, N E zero four जो है ये हमारे जो लिए महत्वपूर्ण है, तो इसके ट्रेनिंग पीरियड में हमें तेईस हज़ार छः सौ रुपये ये दिए जाएंगे। इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। इसमें इसमें ट्रेनिंग प्रोबेशन इसमें दिया है टू इयर्स का रहेगा। देखिए इसमें दिया दिया गया है, इसमें जो हमारा ट्रेनिंग प्रोबेशन या selection candidate purport will be the probation training period of two years. Two years हमारा ट्रेनिंग पीरियड रहेगा, जहां जिस पर हमें तेईस हज़ार पाँच सौ रुपये दिए जाएंगे, जो ऊपर मैंने अभी ये बताए हैं। इसके बाद इसमें डीए वगैरह जो मिलता है, महंगाई भत्ता वगैरह, वो भी आपको मिलेगा। लेकिन इसमें मैं देख लेता हूँ पर I D A D A schedule four time two time other benefit and perk, जो भी आपको अलाउंस वगैरह होंगे वो भी आपको सारे अलाउंसेस वगैरह दिए जाएंगे। तो ये गवर्नमेंट ही नौकरी है, इसलिए परेशान होने की आपको ज़रूरत नहीं है। इसके बाद एज रिलैक्सेशन के बारे में इधर दिया गया है कि upper the relaxation five year S C S T O B C candidate reserve post, यानी हमारी S C S T O B C की रिजर्व पोस्ट है उसमें पाँच ईयर का, और S C S T O B C candidate available benefit for age relaxation, यानी हम एज का रिलैक्सेशन भी ले सकते हैं। Will be considered against reserve post, यानी जो पोस्ट रिजर्व हैं, जैसे मान लीजिए कि चौबीस वैकेंसी में छः वैकेंसी ओबीसी की है, तो हम उस छः वैकेंसी में भी अपने एज का फ़ायदा ले सकते हैं पाँच साल का, यदि हम ओवर एज हो गए हैं तो। इसके बाद इसमें नीचे भी दिया गया है only candidate UP candidate are permitted for such relaxation, यानी जो यूपी का है उसी को ये रिलैक्सेशन मिलेगा। Upper age for ex serviceman, ex serviceman के लिए जो है will be length of service, service length and three years का है, उसके लिए मैक्सिमम साइज, मैक्सिमम जो उम्र होगा वो रहेगा चालीस ईयर्स का, एक्स सर्विसमैन के लिए है ये। वो इस तरीके से फॉर्म भर सकते हैं। एज रिलैक्सेशन फॉर दिया है इसमें U R by five year, S C S T by ten years in maximum age for the department candidate will be U R thirty three years and S C S T will be thirty eight year. ये कि ये दिया गया है एजुकेटिव नॉन एजुकेटिव पोस्ट के लिए दिया गया है जो ई जीरो वन पर दी गई थी। इसके बाद इसमें फ़ीस दी गई है, ये फ़ीस का दिया गया है, देखिए पेमेंट के किस तरीके से है। ये फ़ीस दी गई है आधार जनरल के लिए, ओबीसी के लिए हमें पाँच सौ नब्बे रुपये पेड करना पड़ेंगे। और इसके बाद अठारह percent VAT excuse the bank charge from the, यानी अठारह परसेंट जो जीएसटी वो भी लगेगी पाँच सौ नब्बे के अलावा। इसके बाद देखिए इसमें इसमें इंक्लूसिव जीएसटी अठारह percent but exclusive bank charge, bank charge जो लगेगा वो हमें देना पड़ेगा। इसके बाद इन जो हमारी फ़ीस रहेगी ये नॉन रिफंडेबल रहेगी, देखिए इसमें दिया गया है नॉन रिफंडेबल फ़ीस। इसके बाद इसमें जो हमारे और कैंडिडेट हैं जो अदर एस सी एस टी के हैं उनके लिए दो सौ छत्तीस रुपये फ़ीस निर्धारित किए गए हैं, उसमें भी हमें अलग से अठारह परसेंट जी एस टी देना पड़ेगा। इसके बाद इसमें पॉइंट रिगार्डिंग ये दिया गया है डिमेट ड्राफ्ट चार्ज ये सब दिया, जहाँ जो हमारी लास्ट डेट है उसके बारे में बताया गया है कि दो अप्रैल हमारी लास्ट डेट है। इसके बाद अदर और जानकारी मैं आपको बता देता हूँ जो और पेपर हमें इसमें लगने हैं। ये हमारे पेपर जो है हमें उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा जो हमारे गरीबी रेखा वाले व्यक्ति होते हैं उनके लिए ये हमें बनाना पड़ेगा। आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग के सदस्य जो होते हैं उनके लिए ये हमें आय प्रमाण पत्र बनाना पड़ेगा। इसके बाद आर्थिक रूप से जो ज़्यादा अति शोषण होते हैं, जो बिल्कुल गरीबी रेखा के नीचे रहते हैं, उनके लिए ये बनवाना पड़ेगा उनको अपने तहसील से जा कर के। इसके बाद इसके लिए जो जाति में रिलैक्सेशन चाहते हैं, जो O B C S C S T के लिए उन्हें जाति प्रमाण पत्र बनवाना पड़ेगा। इस इस प्रकार के प्रोफार्मा में ये प्रोफार्मा होता है इस तरीके का। इसके बाद अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए है उनके लिए प्रोफार्मा रहेगा, उनको इस तरीके से बनाना पड़ेगा। उन्होंने अपना प्रोफार्मा दिया है, यदि आप दूसरे प्रोफार्मा बनाओगे तो आपको दिक्कत हो सकती है। इसके बाद यदि स्वतंत्रता संग्राम सेनानी है तो उनके लिए आर्थिक रूप से एक सेना वालों के लिए अलग से एक प्रमाण पत्र बनता है, इस तरीके से आप बनवाएंगे। उत्तर प्रदेश के अभ्यर्थी हेतु निवास प्रमाण पत्र जो निवास रहेगा, क्योंकि कैसे हमें पता चलेगा कि आप यूपी के से ही बिलोंग करते हैं, तो हमें निवास प्रमाण पत्र बनाना पड़ेगा। इस तरीके से आप फॉर्म भरिए और कोई भी दिक्कत हो तो आप हमें कमेंट्स करके बता सकते हैं। और फॉर्म भरने के बाद आप दमखम से लग जाइए, क्योंकि हमारा पेपर जो है बहुत ही नज़दीक है, बहुत कम समय है, तो आप आज अच्छी पढ़ाई करेंगे तो ज़रूर सफल होंगे। आज के लिए इतना ही, ओके, बाय बाय।